जाति जो है वो भारतीय समाज की एक कड़वी हकीकत है। जितना भी भारत आगे क्यों ना बढ़ जाए, कितनी भी प्रगति क्यों ना हो, लेकिन जाति भेदभाव कहीं ना कहीं रहती है। वो वहीं पर बात काटते हुए अनीता कहते हुए अंदर जाते हैं। जातिवादी जो है वो हमें कोई महत्व नहीं देते, ये सारी बातें करते हैं। प्रणाम, मैं रिहाना एस, अति उत्तम Vidhyaashram के HINDI प्रवक्ता। मेरे फर्स्ट ईयर के जितने भी B.B.A के विद्यार्थी हैं, आप सबका मेरी कक्षा में फिर से स्वागत है। मेरे प्रिय विद्यार्थियों, जो इस Semester आपको यूनिट तीन के अंतर्गत NOV BAAR जो आपके लिए एक कहानी है, आज मैं इसी के बारे में आपको जानकारी दूंगी। पहले हम जो इस कहानी के कहानीकार जयप्रकाश कर्दम जी, इनके बारे में संक्षिप्त में जानकारी प्राप्त करेंगे। जयप्रकाश कर्दम, इनका जन्म फिफ्थ जुलाई 1958 को ग्राम इंदरगढ़ी, गाजियाबाद, उत्तर प्रदेश में हो। इनकी प्रमुख रचनाएं हैं छापर, गूंगा नहीं था मैं, तिनका तिनका, आग आदि, जो आपके लिए NOV BAAR कहानी है। जयप्रकाश कर्दम जी इस कहानी में जितना भी भारत आगे क्यों ना बढ़ जाए, कितनी भी प्रगति क्यों ना हो, लेकिन जाति भेदभाव कहीं ना कहीं रहती है। इसको बतलाने के लिए यहाँ पर जो है ये इस कहानी को इन्होंने बहुत अच्छी तरह से लिखा है। पहले हम इस कहानी के पात्रों के बारे में जानेंगे। कहानी के पात्र राजेश, अनीता, अनीता के माता-पिता, और गौण पात्र में क्या है, राजेश के पिता भी है। आपकी जो कहानी है वो इस प्रकार शुरू होती है कि जाति जो है वो भारतीय समाज की कड़वी हकीकत है। जाति जो है वो भारतीय समाज की एक कड़वी हकीकत है और जाति के बिना भारतीय समाज व्यवस्था की कल्पना भी नहीं की जा सकती। जाति के बिना क्या है, ये समाज जो है, भारतीय समाज की जो व्यवस्था है उसकी कल्पना भी नहीं की जा सकती। जाति एक कड़वी क्या है, हकीकत है। यहाँ पर समाज का एक बड़ा हिस्सा तमाम योग्यताओं के बावजूद यानी हाशिए पर रहा है।
जब वो अपनी योग्यता, परिश्रम और भौतिकता से मुख्य धारा में आ जाता है, तब भी जाति उसका पीछा नहीं छोड़ती। जो एक छोटी जाति के लोग होते हैं वो अपने परिश्रम, अपनी योग्यता और अपनी भौतिकता से बहुत आगे आने के बावजूद भी वो उनकी जाति जो है वो क्या है, उनका पीछा नहीं छोड़ती। इस पर भी यहाँ पर क्या है, कहानीकार ने बहुत अच्छी तरह से इस पर प्रकाश डालते हुए इस कहानी को इन्होंने रचा है। यहाँ पर क्या है, ये एक छोटी जाति का जो राजेश है, एक एस टी एस सी या शेड्यूल्ड कास्ट का, वो राजेश हर रविवार मैट्रिमोनियल में अपना जीवन साथी खोजने का प्रयास कर रहा था। उसे ये एक एजुकेटेड, एक अच्छा जीवन साथी चाहिए था, तो ऐसे जीवन साथी की वो तलाश में था। तो एक बार उसने समाचार पत्र में देखा, टाइम्स ऑफ इंडिया में मैट्रिमोनियल में देखा कि जो ये चाहता था वैसे ही लड़की का क्या है यहाँ पर प्रस्ताव। तो क्या है यहाँ पर जो है उसी के बारे में, यानी वैसी ही लड़की का ऐड आया हुआ है जो कि राजेश को बहुत पसंद आता है। यानी वो सो, जो सोच रहा था वैसी ही लड़की जब उसे मिल जाती है तो उसकी खोज क्या है यहाँ पर खत्म हो जाती है। जब वो स्टडी कर रहा था, जब वो पढ़ाई कर रहा था, उस वक्त क्या है वो सोच रहा था कि जाति कोई लड़की क्या है, कोई भी जाति की क्यों ना हो, लेकिन उसके विचार जो है वो क्या है, जो ये सोचता है ऐसे ही विचारों वाली हो। और जो क्या है वो जिसे जैसी लड़की चाहता था वैसी ही लड़की मिली। और इश्तिहार में ये भी छपा था कि उनको कोई धर्म जाति से लेना देना नहीं, बल्कि लड़का बहुत अच्छा हो और परिश्रमी हो और क्या है लड़की के योग्य हो। तो यहाँ पर राजेश जो है क्या है बहुत खुश हो जाता है। देखिए NOV BAAR एक ऐसे युवक राजेश की कहानी है जो शादी के लिए योग्य जीवन साथी की तलाश में प्रगतिशील विचारों का एक परिवार उसे मिलता भी है। लड़का लड़की एक दूसरे को पसंद करते हैं। लड़की का परिवार स्वर्ण है। राजेश खुश है कि उसे इतना अच्छा परिवार मिला। तो यहाँ पर जब राजेश की तलाश, जबकि मैट्रिमोनियल में इसने ऐड देखा, खत्म हो जाती है। एक रविवार जो है राजेश की तलाश खत्म होती है। उसे जैसी लड़की चाहिए था वैसे ही लड़की का ऐड जो है उसने देखा था। और ये एक प्रगतिशील विचारों वाला एक परिवार भी उसे मिलता है।
वहां पर लिखा गया था कि यहाँ पर NOV BAAR लिखा गया था कि जाति का कोई भेदभाव इनको नहीं, यानी जाति का कोई भेदभाव नहीं, कोई भी जाति का लड़का हो सकता है, लेकिन उसके जो विचार हैं वो प्रगतिशील होनी चाहिए और योग्य वर लड़की के लिए चाहिए। तो ये सब उसे पसंद आता है। राजेश ने क्या है उस एड को पढ़ा, फिर क्या है बहुत सोचा और क्या है लड़की की वहां पर सौंदर्यता की बातें हो रही थी, उसके योग्यता की बातें हो रही थी। तो बायोडेटा लड़की का देखते हुए तुरंत उसने क्या है उस पते पर एक पत्र लिखता है। तो ये पत्र जो है लड़की वाले के घर जब जाता है तो क्या है कुछ दिन बाद जो है कुछ दिन बाद उसका जवाब राजेश को आता है। राजेश क्या है लड़की को देखने के लिए जाता है। तो क्या है जो एड में बायोडेटा के साथ उसके क्या है हाइट के बारे में, उसके रंग के बारे में लिखा गया था, उससे भी सुंदर लड़की थी। तो लड़की एक ही नजर में राजेश को पसंद आ जाती है। फिर क्या है जब लड़की के पिता जो हैं वो बताते हैं कि उनको जाति से कोई लेना देना नहीं, बल्कि यहाँ पर क्या है इस बात को सुनकर क्या है राजेश बहुत खुश भी होता है। साथ ही साथ लड़की के पिता बताते हैं कि वो स्वयं एक कार्यस्थ परिवार के लड़की से इन्होंने विवाह किया है और इनकी बहू जो है वो पंजाबी है। तो इन्होंने कहा कि जाति से हमें कोई लेना देना नहीं, दोनों के विचार मिले, दोनों एक दूसरे को पसंद करें, यही क्या है जीवन चलाने के लिए काफी है। तो यहाँ पर लड़की के पिता ये भी कहते हैं कि हाँ क्या है दो तीन बार तुम और अनीता मिलो, एक दूसरे को अच्छी तरह से क्या है पहचानो, फिर जो है क्या है अपना जो शादी के प्रति निर्णय है वो बताओ। इस तरह से अनीता के पिता जो है राजेश से कहते हैं। तो ये एक स्वतंत्र विचार जो है राजेश को बहुत पसंद आता है, वो सहमत होते हैं और फिर क्या है वो बहुत ही खुश हो जाते हैं। राजेश बहुत खुश होते हैं। राजेश बहुत खुश थे कि उनको इतना अच्छा परिवार मिला। जैसे लड़की के पिता ने कहा था कि दो तीन बार मिलो और क्या है एक दूसरे को जानो, फिर क्या है निर्णय दो। तो इसी तरह अनीता और राजेश एक दो तीन बार मिलते हैं और दो तीन मुलाकातों में क्या है इनकी दूरियां मिटती है, एक दूसरे को पसंद भी करने लगते हैं। और क्या है ये दोनों हनीमून कहाँ, हनीमून पर कहाँ जाए ये भी बातें करते हैं।
अनीता को ऊटी जाना होता है तो क्या है राजेश उससे कहता है कि हाँ हनीमून पर हम ऊटी ही जाएंगे। ये सारी बातें होते हैं, ये एक दूसरे से मिलते हुए एक दूसरे एक दूसरे की क्या है एक दूसरे को अच्छी तरह से ये क्या है समझने का प्रयास भी करते हैं और दोनों ये निर्णय कर लेते हैं कि वो क्या है एक दूसरे के जीवन साथी बनेंगे। फिर जो है अनीता कहती है कि हाँ मैं क्या है आपको जीवन साथी बनाने के लिए तैयार हूँ, लेकिन आपके माता पिता को तो घर भेजिए। इसके बाद जो है यहाँ पर जो क्या है राजेश है वो अपने गांव जाता है। वहां पर इसी बात पर क्या है सोचता रहता है और अपने पिता से कहता है कि क्या है जो यानी वो अपने पिता से शादी के बारे में और अनीता के बारे में उनके परिवार के बारे में सारी जानकारी देता है। लेकिन राजेश के पिता यहाँ पर कहते हैं कि क्या तुमने अपनी जाति के बारे में बताया है? तो यहाँ पर राजेश कहता है कि नहीं, मैंने अपनी जाति के बारे में नहीं बताया। वो बहुत स्वतंत्र विचारों वाले हैं, उनको जाति से कोई लेना देना नहीं, जाति भेदभाव उनके परिवार में नहीं है। लेकिन फिर भी राजेश के पिता कहते हैं कि मैं एक अनपढ़ हूँ और दुनियादारी इतना ज्यादा नहीं जानता, फिर भी तुम्हें कह रहा हूं कि एक बार अपनी जाति के बारे में बताना ठीक ही था। लेकिन यहाँ पर राजेश ये कहते हैं कि वो अगर जाति पर कोई भेद नहीं रखते तो खामोखा क्यों जाति बताना, इस तरह से कहते हैं। तो यहाँ पर राजेश के पिता कहते हैं कि ठीक है, तुम जो सही समझो, इस तरह से कहते हैं, अगर तुम्हारी खुशी इसी में है तो हम भी तुम्हारी खुशी में खुश हैं, इस तरह से कहते हैं। तो राजेश जो है अपने गांव में जाकर अपने माता-पिता को सारी बातें बताते हुए फिर क्या है उनकी सहमति लेकर फिर लौट आते हैं शहर, और फिर लौट आते हैं शहर को। शहर में आने के बाद फिर वो एक दिन अनीता के घर जाते हैं। तो अनीता के घर जब ये जाते हैं तो वहां पर क्या है उनका बहुत अच्छी तरह से स्वागत होता है। राजेश पहले भी अनीता के घर गया था, लेकिन उस वक्त क्या है कुछ संकोचित होते हुए उसने बात की थी और उसके परिवार, परिवार वाले लोग यानी उसके परिवार के जो लोग हैं वो भी बहुत कम बात इनसे किए थे, लेकिन इस बार सभी लोगों ने उनसे अच्छी तरह से बातें की, उनका स्वागत बहुत अच्छी तरह किया, नमकीन मीठा और काजू और बहुत सारी चीजें क्या है राजेश को उनकी माँ बहुत प्रेम से खिलाने लगी। उनके पिता भी और लो बेटा इस तरह से कहते हुए क्या है राजेश को क्या है बहुत ज्यादा ही अच्छी तरह बर्ताव कर रहे थे।
तो यहाँ पर राजेश ना नहीं कर सके, वहीं पर बैठे हुए सभी से अच्छी तरह से बातें कर रहे थे। तो पहले ही अनीता ने उनके पिता को कहा था कि वो एक दूसरे को पसंद करते हैं और शादी करना चाहते हैं। फिर भी क्या है, एक बार राजेश के मुंह से सुनने के लिए अनीता के पिता कहते हैं कि क्या बेटा तुम अनीता को पसंद करते हो। यहाँ पर क्या है, राजेश जो है वो कुछ शर्माते हुए, हाँ अनीता को मैं पसंद करता हूँ, इस तरह से शर्माते हुए वो कहते हैं। तो यहाँ पर क्या है, अनीता के पिता कहते हैं कि अनीता भी तुम्हें बहुत ज्यादा पसंद करती है, बहुत जल्दी ही दोनों की एंगेजमेंट होगी, इस तरह से क्या है वो कहते हैं, यानी इन दोनों की मंगनी बहुत जल्दी होगी। तो यहाँ पर राजेश कहते हैं कि हाँ मैंने अपने माता पिता को अनीता के बारे में, आपके परिवार के बारे में सब कुछ कहा है, फिर भी ये एक बार उनके सम्मान के लिए हम गांव जाएंगे और वहां पर आप मेरे माता पिता से मिल, मिल लीजिए, उनसे बातें कीजिए, उनका भी सम्मान रह जाएगा। तो यहाँ पर अनीता के पिता कहते हैं कि ये भी कुछ कहने की बात है, जरूर हम जाएंगे। तो यहाँ पर राजेश कहता है कि हाँ जब भी आप क्या है, अब जब भी आपको वक्त मिले आप बता दीजिए, उसी वक्त हम गांव जाएंगे और वहां जाकर क्या है अब मेरे माता पिता से आप मिल लीजिए और कुछ सगे संबंधी भी वहां पर आए होंगे, क्योंकि ये जो विवाह की बातें होती है तो क्या है माता पिता और एक ही परिवार वाले नहीं बल्कि सगी संबंधी भी वहां पर आते हैं। तो यहाँ पर अनीता के पिता इसे सहमति देते हैं। इसके बाद क्या है, राजेश जाने लगते हैं तो उनको रोका जाता है और कहते हैं कि खाना खाए बिना मत जाओ, खाना खाकर ही जाओ। अनीता के पिता अपनी बहू से कहते हैं कि खाना राजेश के लिए क्या है बना दे और टेबल को सजा दे। वो इस तरह से कहने के बाद क्या है, रसोई में बर्तनों की आवाज आने लगती है। तो अनीता की माँ भी उठकर वहां पर चली जाती है। फिर जो है अनीता के पिता और राजेश वहां पर बैठे हुए होते हैं और अनीता के पिता जो है राजेश का कुछ समय बीते, इसीलिए अनीता के पिता उससे बातें करने लगते हैं। बातों का विषय था राजनीति के बारे में, प्रशासन के बारे में और जो चुनाव हो रहा था उसके बारे में। तो यहाँ पर बातों बातों में अनीता के पिता को राजेश पर शक होने लगता है, उसकी जाति पर शक होने लगता है, क्योंकि राजेश ने दलितों के प्रति जोरों से बातें की थी, इससे उनको कोई शक होता है। तभी क्या है, अनीता के जो पिता है, अनीता के जो पिता है, अनीता कहते हुए अंदर चले जाते हैं। परंतु जैसे कि होता है, जाति नहीं जाति, राजेश के संभवित ससुर और राजनीति पर चर्चा करते हुए उनकी जाति पर शक होता है। वह अपनी बेटी से कहते हैं कि उसने राजेश की जाति क्या नहीं पूछी? अनीता को फर्क नहीं पड़ता, लेकिन उनके पिता राजेश की जाति को लेकर शक्कालु हो जाते हैं। तो जैसे कि राजनीति पर राजनीति पर इन दोनों की चर्चा होती है, तो क्या है, जैसे ही राजेश ने दलितों के बारे में क्या है बातें की, दलितों का पक्ष लेकर बातें की, तो क्या है यहाँ पर अनीता के पिता को शक होता है। वो वहीं पर बात काटते हुए अनीता कहते हुए अंदर जाते हैं और अनीता क्या है टेबल सजा रही थी और क्या है वहां जाकर उसे पूछते हैं कि कभी तुमने राजेश की जाति के बारे में बातें की है? तो अनीता कहती है कि कभी मैंने इस बात पर बात नहीं की। हाँ, राजेश एक अच्छा लड़का है, वो एक आयकर अधिकारी भी था, एक अच्छे पोस्ट में था और उसका वेतन भी बहुत अच्छा था और उसे वो क्या है सिगरेट तक नहीं पीता था, इसीलिए अनीता को बहुत पसंद आया था। तो यहाँ पर वो कहती है कि हमने तो NOV BAAR विज्ञापन में दिया था, जाति का कोई भेदभाव नहीं है, तो कभी आवश्यकता ही नहीं पड़ी जाति के बारे में पूछने की। फिर भी अनीता के पिता कहते हैं कि कभी तुम्हें ऐसा महसूस हुआ है कि कभी उसकी बातों से कि वो कोई जाति का है? तो यहाँ पर अनीता कहती है कि कभी उसने इस तरह से कभी महसूस नहीं किया। फिर वो कहती है कि मुझे कोई जाति वाति से लेना देना ही नहीं, बल्कि यहाँ पर अनीता जो है राजेश को पसंद करती थी और उसे जाति के भेद जो है उस पर उसे कोई फर्क भी नहीं पड़ता था कि राजेश कौन सी जाति का है। तो अनीता इस तरह से कहती है। फिर भी अनीता के पिता कहते हैं कि हाँ, हमने NOV BAAR विज्ञापन में दिया था, फिर भी क्या है कोई एक नीच जाति के यानी शेड्यूल्ड कास्ट से विवाह, इतना क्या है वो कहते हैं। तभी क्या है टेलीफोन की घंटी बजती है तो अनीता के पिता वहां चले जाते हैं, अनीता वहीं पर रुक जाती है। तो यहाँ तक आपकी जो कहानी है NOV BAAR इतनी ही है। और यहाँ पर जो ये कहानी है वो जाति जो है जितना भी प्रगति कर ले इंसान, लेकिन कहीं ना कहीं जाति का भेद रहता है, यहाँ पर इस कहानी से स्पष्ट होता है। तो कहानी किसी परिणाम पर नहीं ली जाती। कहानी का खुला हुआ अंत कई गंभीर सवालों को उठाता है। हमारा समाज कितना ही प्रगतिशील होने का दिखावा करे, लेकिन उसके जातिवादी मानसिकता अभी बदली नहीं है। तो इस कहानी को, कहानी का क्या है, इस कहानी से ये भी पता चलता है कि हमारा समाज जितना भी प्रगति क्यों ना करे, फिर भी कहीं ना कहीं जो है जाति का मतभेद रहता ही है। और यहाँ पर यह भी पता चलता है कि क्या है, समाज जो है जितना भी दिखावा करे कि वो क्या है जाति का भेदभाव नहीं करता, लेकिन जो उसके जातिवादी मानसिकता है वो अभी भी बदली नहीं गई है। नई पीढ़ी की अनीता तो राजेश के गुण देखती है, जाति नहीं, लेकिन उसके पिता अभी भी जातिवादी मानसिकता से ग्रस्त है। कहानी एक युगीन वास्तविकता को जीवित तथा नए रूप में प्रस्तुत करती है। तो यहाँ पर जो नई पीढ़ी की अनीता है वो राजेश की जाति से उसे फर्क नहीं पड़ता, लेकिन उसके पिता अभी भी जातिवादी मानसिकता से ग्रस्त है। कहानी एक युगीन वास्तविकता को जीवित तथा एक नए रूप में प्रस्तुत करती है, एक नए रूप में प्रस्तुत करती है। अखबारों में रोजमर्रा छपने वाले वैवाहिक विज्ञापन वास्तविकता की खबर हमें रोज देते हैं। NOV BAAR वास्तव में यानी कैस्ट सच्चाई को बयां करती है। देखिए, विज्ञापनों में इसकी सच्चाई हम आए दिन देखा करते हैं, हर दिन देखा करते हैं। लेकिन जो ये कहानी है, जो NOV BAAR कहानी है, यहाँ पर कैस्ट सच्चाई का बयां करती है। कैस्ट जो सच्चाई है, कैस्ट की जो सच्चाई है उसका बयां करती है। तो कहानी आपकी इतनी ही थी। अगले सेशन में किसी और पार्ट के बारे में चर्चा करेंगे। धन्यवाद।